जल्दी आप भगवान नाराएंड जी के दर्शन करने वाले ही, ये माना खुल्यान आस्रम है और इसी आस्रम आप बहुत नजदी घम पहुंच चुके हैं मंदीर के तो मैं मंदीर के प्रथम दर्शन आपको कराने वाला हूँ देखिए, आप भगवान वदीनाद जी के दर्शन कर पा रहे हैं, इसी खुब फूरा दर्शन की एक जलक पाने के लिए कई जनम लोगों को लग जाते हैं, भर्षों वीजाने के वादे हुश्व वाउशर प्राप्त हो पाता है, तो आप लगातर प्रविश्ट करते हैं मंदिर के तरफ, आप यहां भगवान की पूजा के लिए प्रसाद भी उपलब्द हैं, प्रसाद यहां से आप ले सकते हैं, और यहां से आपको मंदिर पहुँचने तक लगातर, तरसाद उपलब्द हो जाएगा, ता यह भगवान स्री लक्स मिनारायन जी के चरणों से होकर पवित्र धाम हरीद्वार के लिए अलगनन्दा बहती हीं, और यहां शवी भगवान को आस्रेवाद देती हीं, तो यहें लक्स मिनारायन जी भगवान बद्रिनाद जी, यहां शाक्षाद 33 कोटी देवी देता हूं, के साथ बिराज मान ही, इसलिए देव भूमी उतराखन को इतना पवित्र अस्थान माना जाता है, और हर प्रकार की शामागिरी यहां पर उपलब्द है, प्रभो की अनेक मूर्तियां हस्त कला से वनी हुई, आपको यहां उपलब्द हो जाएंगी, तो असा सो भाग्या हर वार नहीं मिलता, जीवन में हौसर निकाल कर जरूर इस पवित्र धाम के दर्शन करने का मन बनाएं, और निश्चिती प्रभो जब आप मन बनाएंगी तो आपकी मनो कामना भी पूरी करेंगे, तो अब यह है प्रभुक्त, का प्रवेश द्वार, और यहीं से पवित्र धाम के अब दर्शन होते हैं, यहीं से प्रभो को सीज़ जुकाते हुए लगातारा प्रभो के दर्शन करशकते हैं, देखिए प्राते कालवी सरदाल लुजवन लगात्तार प्रभू के दर्शन के लिए भीड़ वजुम उम्रा हुआ है चोटे-चोटे बच्चे युवा वुजुर्ग महलाएं सभी प्रभू के दर्शन के लिए यहां पधारे हुए हैं प्रभू का यह खुशुरत द्रिश यहां आने मात्र शेही जीवन के सभी दुख दलिद्र कलेश शमाप्त हो जाते हैं सभी प्रकार के रोग और दोस्त जीवन से शमाप्त हो जाते हैं तो प्रभू की पावन भूमी का दर्शन करने का सौभग्या जिससे मिल जाए उसका जिवन धन्या हो जाता है इस समय और यहां यह तप्त होन कुंड है जहां माइनस डिग्री तापमान होने के वाबजूद भी और चारू तरफ वरफ होने के वाबजूद भी जो कुंड का पानी है वो गरम रहता है मैं और नजदिक से आपको कुंड के दर्शन करवाऊंगा बजरीशो वजियते भगवते वासुदेवाई यहां से अब प्रभू के मंदिर का प्रथम द्वार प्रारंब हो चुका है यहां मंदिर के बाहर जूते उतारने के लिए प्योस्ता की गई है और यह मंदिर का मुख्यद्वार है और तप्त कंड के लिए यहां से आप नीचे को जा सकते हैं प्रभू के दर्शन करने से पहले आपको तप्त कंड में अस्नान करता है और उसके बाद आप प्रभू के दर्शन कर सकते हैं सब से पहले यहां रुप कर जूते चपल उतार ले और फिर असनान करें हवन तप्त कुंड में तो यहां से मंदिर के लिए प्रवेश करते हैं और देश के शश्य प्रधान मंतरी और उत्राखन के मुख्या मंतरी जी का यहां पर बैनर लगा हुआ है जिसमें अठितियों का स्वागत कर रहे हैं और यह भरोसा दिला रहे हैं कि सासन और प्रशासन सरधालों के लिए हमीशा शमर्फित है और यहीं पर मंदिर की बेहत समीब अस्वियाई की ब्रांच है तो आपको पैसों की भी कोई शमश्या इस दहाम में नहीं आने वाली है आपकी हर शमश्या का यहां समाधाने तो आप धिरे धिरे हवन कुंड की तरफ हम बढ़ रहे हैं और हवन कुंड के आपको दर्शन करवाएंगे आती सिग्र यहां आपने वस्तरहादिया आप उतार कर रख सकते हैं और उसके बाद अस्टनान कर सकते हैं तो आप सीधे ले चलते हैं आपको तप्त हवन कुंड की तरफ देखिए प्राते काल की छे वजे हैं और सब लोग अस्टनान कर रहे हैं क्योंकि पानी बहुत गर्म है यही प्रभू की लीला है और इस लीला का दर्शन करने के लिए ही और यहां इस तप्त कुंड में हवन करने के लिए ही मनुश्य उतारू रहता है और कहते हैं यहां अनने के वाद आपके जिवन के सभी कर्ष्ट सभी पीड़ाएं और यही कोई पाप जिवन में गलते से हो गया है तो वह भी प्रभू छमा कर देते हैं तो यह है तप्त कुंड माइनस दो डिग्री तापमान में भी यहां पानी इतना खौल रहा है और सरदार जल जन लगातार यहां सुनान कर रहे हैं और उसके बाद प्रभू के दर्शन करेंगे तो यह अद्धुद है अलाकिक है और सस्मे प्रभू का एहसास कराने वाला है तो पहले हम यह असनान कर लेते हैं और फिर आपको प्रभू के दर्शन करवाएंगे प्रहते काल की इस सुब बिला में तो मात्र सक्ति के लिए तप्त कुंड इस तरफ है मात्र सक्ति यहां असनान कर सकती है पुरूसुं के लिए यहां तब्तकुंड है तो काफी अच्छी व्योस्ता है किसी प्रकार का कोई संकोच नहीं है और निशन्द है आप प्रभो के दर्शन कर सकते हैं तो हमारे मित्र लोग भी हमें मिल चुके हैं बदेनाथ की स्पवावन भूमी पर हर्योग देखिए खोलता हुआ पानी और उसके जुवास पहे हवा में बहती हुई तो प्राते काल की सुब बेला पर भदिरनाथ भगवान में प्रथम चोटी पर शूरिया भगवान के भी दर्शन हो चुके हैं उन्होंने भी अपनी दस्तक दे चुकी है और वे भी अपना अपनी हाजरी भगवान वदरी नारायन जी को लगा चुके हैं नयिक कहते हैं सभी देवी देपल काड़ी का अधिन रहकर कार्या करते हैं तो सभी लोग तब्टटकुंड़ों में कर चुके हैं असनान बच्चे भी तब्टटकुंड़ों में असनान करने के वाद काफी खुस और प्रसंचित मुद्रा में नजर आ पापा जी ने भी कर लिया है असनान तो तब कुंड में लगातार सरधालुजन असनान करते हुए तो यह वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है लेकिन इसना आपको संपूर्जर्चन करने का सौभाग्या प्राप्त होगा प्राते काल की सुब वेला पर जब आप भी आप मंदीर आएं तो मंदीर प्रेसर के अंदर भी आपको पूजा सामा करी उपलब्द मिलेगी आप यहीं पर अस्नान कर सकते हैं अपने वस्त्र भी यहां रख सकते हैं और यहीं से आप प्रसाद भी ले सकते हैं प्रभू के स्री कमल स्रणों में अपनी हाजरी और अपनी उपस्तिती दर्जी करवाने के लिए और इसके बाद हम प्रभू के द्वार में प्रवेश करेंगे और इस वक्त एक तरब शूर्य देपता अपनी उपस्तिती दे रहे हैं और वहीं चंद्र मावी भगवान स्री लक्स में नारेंड़ी के सीर्स पर बिराज मान ही तो काफी अद्वत और अलौकिक यहोद रिश्य है सर्दी में नाने के बाद आप गर्म गरम चाई भी यहां ले सकते हैं काफी ले सकते हैं कुलडवाला दूद भी आपको यहां पर मिल जाएगा जस से आपको अपने एनर्जी कंसीट करने में जो कंसीट भी है उससे दुवारा रिकवर आप कर सकते हैं तो काफी अच्छा है जोँआज जी भी कर चुके हैं तब तो कुंडवे असनान और सुबे की स्पाउन बेला पे कुंडवे खौलते हुए पानी में असनान करने में काफी आनंद प्राप्त हो रहा है और मानू जीवन धन्या हो गया हो आसी अनुवभूती हो रही है तेकि सरदालों का वज्यूम उम्ड़ा हुआ है तो अब मंदिर के लिए प्रुष्ट करते हैं और मैं तो आपको मंदिर के बाहर के दर्शन करवा पाऊंगा अंदर के दर्शन कराने की अनुमती यहां नहीं है लगातार मंदिर के लिए मैं प्रुष्ट कर रहा हूँ और सरवपर्था में आप लोगों को इस वीडियो के माधिम से मंदिर के दर्शन करवाँगा तो पस्छाथ हम प्रभो के स्रीकमल सरणों में अपनी उपस्तिती दर्जी करवाएंगे अपनी हाजरी लगाएंगे और यहां तो फाइनली हम पवीत्र भूमी में पहुँच चुके हैं जिसके दर्शन के लिए हर कोई उतारू रहता है तो यह हैं हमारे बदेनाद जी और बदेनाद जी के आसपस का वाता बरण यहां कि कितने लोगों पस्तित हैं आपको दिखाते हैं देखे और अब मैं बिल्कुल सामने शेख प्रभू के दर्शन आपको करवाएंगा तो फाइनली यह हैं हमारे बदेनाद भगवान जी जी हम साख साथ लक्समी नारायन जी उपस्तित रहते हैं मजाद अप्चुतम रामचन जी लक्समान जी महाराज मतार्जान किया और बजरिंग बली हनुमान जी उपस्तित रहते हैं जहां महाराज देरानी और पिता कृष्ण शाक्षात उपस्तित रहते हैं तो इस पवित्रस्तान के दर्शन करने के लिए सब लोग जीवन में अभीलासा रखते हैं और इस अभीलासा को पूरा करने के लिए प्रभू कठेन परिक्सा भी लेते हैं और जिसे यहाने का ज़ाघ्य प्राप्त होता है फिसे शाक्षात प्रभु का असरीबात और आदिश प्राप्त होता है तभी ओ यहां पहुंच पाता है और प्राते काल के सुईसु बिला पर मंदिर में प्रभु की दर्शन के लिए बक्तों का वजूम उमड़ा हुआ है काफी भव्य भीड यहाँ है और मंदिर प्रांगण में भी दिखिए भक्त जन और सरदालो लगातार प्रभु को निहार रहे हैं प्रभु के पवित्र दर्सनों का अवलोकन कर रहे हैं और अपने जीवन को धन्य कर रहे हैं अपने जीवन से पाप कर्मों से मुक्त होने की भगवान से प्रातना कर रहे हैं तो यह है काफी अच्छा मैं मंदिर के चारों तरफ का आपको द्रिश्यव दिखा देता हूं अप्रभु के दर्सन तो आप करी चुके हैं जरूर इस पवित्र धाम में आने का मन बनाएं निस्तिति प्रभु आपकी हर मनों का अमना पूरी करेंगे आपके जीवन के हर दुख और कलेश शमाप्त कर अब तो जीवन में नहीं उन्नति और प्रगति मिलेगी तो कुछ ऐसा है प्रभु के इस पवित्र प्रांगण का वातावरण और यहां का दृष्य प्राक्रतिक दृष्य काफी शुंदर है मंदिर प्रांगण काफी शुंदर है और यह जब आप मंदिर के लिए वहां से दर्षन करके यहां से यह बहार आने का मारगए है और फिर अब की यात्रा पूरी होती है तो बहुत करीब से अब उनीस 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 यह प्रभु ओम और अब यहां से आगे के दर्षन मैं आपको मंदिर के अंदर के दर्षन करने के पस्चात करवाऊंगा बत्त जणों देखो प्रभु के दर्षन के लिए सरदालों की काफी वड़ी और लंबी काफी भीड़ और लंबी लाइन एक एक पड़ाव कार पार करके प्रभू के दर्शन के लिए पहुंचना पड़ता है सरदालों को खाफी कटिन प्रीश्रम करना पड़ता है तब जाकर कहीं प्रभू के दर्शन होते हैं प्रभू के दर्शन करने मैं भी काफी कठी नहीं है कि सरदालों की काफी भीड है सुफ मोहरत में प्रातोकाल के इस मोहरत में शवी भक्त प्रभू के दर्शन पाना चाहते हैं तो सब लोग प्रियास कर रहे हैं और सबी लोगों को जिसे प्रियास में शफलता कुछी शमय के प्रसाथ मिलने वाली है तो आप हमारे साथ जुड़े रहे हैं इसी पवित्र और मनोहर द्रिश्य को देखने के लिए सबी लोग उत्साहित हैं और देखिए शुरिया देप्ता भी अपनी उपस्तिती दर्ज करवा चुके हैं मंदिर की पीछी तरफ जो पहाड़िया हैं उनकी चोटियों पर अभी हम मुख्यद्वार तक पहुंचे नहीं हैं काफी परियतन हमको अहां तक पहुंचने के लिए करना है तो सरधालो जो लोग दर्शन कर चुके हैं वो बाहर बद्री नरारेजी के मंदिर के खुबस्पूर द्रिश्य को निहार रहे हैं यहां चोटे बच्चे जवान गुजूर्ग और महला हैं मात्र शक्ति सभी ल सब्सक्राइब दर्शन करते हैं यह मुझा पता है क्यूंकि हम इतने दूर से पूरी सरधा के साथ प्रभू के दर्शन करने आते हूं तो यहां पर आकर फिर इतनी लापरोवाई क्यों या इतनी कंजुस्य istiyorum क्योंकि जबooky हैं तो प्रऊप्र तरीके से जैसे और लोग जा तरीका लगता है प्रभू के दर्शन करने का और इससे भशड़ बाजी भी होती है और भकत जनों को भी प्रेशानियों का सामना करना पड़ता है तो जब भी भगवान के धाम में आएं इस परकार का महुल पैदा न करें जिससे कि आप भी प्रेशान हो और सरदालों को भी प जो मुख्याद्वा इसे बंद कर दिया गया है क्योंकि यहां पर काफी भषड़ हो रही थी और सौटकर तरीके से प्रभुके दर्सन करने की लालसा लोग उत्वन कर रहे थे तो यह अब बदरिनाथ भगवन जी के प्रांगण से एक खूफशूरत परवतमाला है कुछ उस की देखती हैं लेकिए लेकिन कहते हैं सरदा के सामने सर्दी गर्मी इन सब चीजों का हमारे सरीर पर और हमारे दिमाग पर कोई परवाव नहीं पढ़ता है तो शूर्य देपता भी अब दस तक देश चुके हैं और लक्षमिन आरेंज जी के सरणूं में सूर्य देपता अ हाजरी लगा चुके हैं तो बाहर का जुबाता वरण है और कुछ इस प्रकार का है मैं पूरे प्रांगण के सारूं तरप का द्रिश आपको दिखाता हूँ देखिए प्रभो का मुक्याद्वार और तरसन करने के बाद सरदालू मंदिर प्रांगण के बाहर मंदिर का पु प्रभो के कमल चलू में हाजरी तो लगा चुके हैं अब विदाई का हम आपको अंतिम दिरिश दिखाएंगे और उसके बाद अगले वरस सब हमें यहाने का शुबाग्या प्राप्त होगा तो पुनो हम आपको प्रभो के दर्शन करवाएंगे तब तक के लिए आप सबीर सरदाल जुनू का हमारे साथ जुड़े रही हैं आओ आओ ना मंदिर के बाहर सब लोग भक्ती में लगे हैं प्रभो की प्रभो के दर्शन करने के बाद प्रभो आप सभी भक्तों के मनोग आमना पूरी करें